नमस्कार दोस्तों, तो चलिए आप लोग को CITS, आप लोग सुने होंगे, form apply कर देंगे, I think, CITS Interest Exam, 19 के लिए जो syllabus है अपका उसके बारे में हम बता जते हैं, पहले इसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे पढ़ना, हम आप लोग को पढ़ाएंगे, aptitude और regioning, ये दुनों आपके ट्रेड से, जिस ट्रेड से आप ITI के हैं ये CTI कर रहा हैं, उस ट्रेड से 75% कोशन पुछे जाएंगे, 75%, मतलब 75 कोशन से रहेंगे, और aptitude and regioning, aptitude and regioning से आपके 25% कोशन रहेंगे, मतलब 25 कोशन आपको aptitude and regioning से पुछेगा, तो काफी माहने रखता है 25 कोशन सेलेक् के लिए 70+, कोशिस कीजिएगा, 70+, जिसका नंबर रहेगा, first mate list में, उसका सेलेक्शन किसी ने किसी गौर्रमेंट कॉलेज में हो जाएगा, तो काफी important है कि 20%, 25% को हम लोग पढ़ें, क्योंकि ट्रेड वाले, तो सारे लोग करेंगे, ट्रेड का कोशन, जो ITE का ट्रेड है, जी स्ट्रेड साप है, इसमें तो लगबख सारे लोग कोशन अटेंट करते हैं, मेड बनती हमें किस से 25% से, क्योंकि ये कोई नहीं करता है, तो इस पर ध्यान देना है, जैसा कि अभिसेक सरवादा किये थे आप लोगों से, कि एक तारिक से, एक माई से, CITS का जो 25% का आने से पहले, कि सीरियस हो के ज्यादा नहीं पाढ़ना है, बिल्कुल बेसिक कोशन आते हैं, ये जो टॉपिक जो देख रहे हैं, आप बतायाएंगे इसके बारे में, बेसिक कोशन है और बेसिक जैसा ही पाढ़ना है, आराम से पाढ़ना है, पूरा फोकस आप्रोप 75% प पूरा पूर्षन से पाढ़ना है, इसको मैं स्टार्ट करने वाला हूँ, इसमें जो सीलेबस से देख लिए, पाला सीलेबस से क्या है, नमबर सिस्टम है, इससे आज तक अभी तक एक भी कोशन नहीं पूछा गया है, इसको हम लास्ट में पढ़ाएंगे, तेकि अभी तक एक भी question number system से नहीं आया है, इसको average, average जानते ही हैं आप लोग, average क्या होता है, और ratio and proportion, ratio पढ़ाएंगे, percentage पढ़ाएंगे, परतिसक, profit and loss, मतलब love and honey, simple interest and compound state, ब्याज होता है न, सदार्ण ब्याज और चक्रविधी ब्याज, time and work, समय और काम, time, distance and speed, समय, चाल और दूरी, बहुत basic है, tension नहीं आराम से हर topic वाज में पढ़ाऊंगा, आज मैं start करूंगा आप लोगों को average, average से start करेंगे, और इसके बाद next जितने भी topic को पढ़ाएंगे, last में हम number system बता देंगे, इससे question अभी तक नहीं पूछा लेकिन पूछ सकता है, इस तरह सी लेवा से आपका, चलिए शुरू करते हैं, तो चलिए average, average क्या होता है, average मतलब आउसत होता है, किस चीज का आउसत है, आउसत को समयने के लिए हम मैं छोटा सा इंजापल देना चाहाँँगा, कि मान लीजिए, कोई संख्या है, आपके पास, किसी के पा आउसती, और इसके बाद हम बात करते हैं, इसका जो formula होता है, average का, आप बिल्कुल basic लेका चलिए गए, basic बता रहे हैं आपको, क्या होता है formula, sum of number, upon total number, sum of number क्या होता है, सभी संख्याओं का योग, जितने भी आपके पास संख्या होता है, चाहे आप पैसे के form में हो, चाहे तो आपके, मान लिजे कि कुल संख्या एन है, इसना हाँ भी एन मान लिए है, तो average क्या हो गया, कि sum of number upon total number upon एन, मतलब सभी संख्याओं का योग, अपन कुल संख्या, इसको समझने के लिए मैं छुटा सा example आपको देता हूँ, देखे, example क्या है, कि मान लिजे, किसी के पास दो रुपया है, किसी के पास ती रुपया है, और किसी के पास चार रुपया है, तो ये आपके पास पैसा है, तो हम पुछेंगे कि तीनों के पास average कितना पैसा है, ये तीनों के पास, ये सब आदमी अलग-अलग, ये आदमी अलग-अलग, इन तीनों के पास एक कितना था एक पास तीन रुपय था एक पास चार रुपय था तो कोई पुशे का आप से कि इतीनों के पास एविरेज पैसा कितना है according to formula क्या ऐसे भी नर्मली आप सुचिए average मतलब क्या होता है according to formula हम देख लेते हैं पहले कि sum of number sum of number जितना भी है तो कितना है 2 plus 3 plus 4 अपन total number कितना है 1 2 3 इस formula के हिसाब से हिंदी विद्य के सभी संख्याओं का योग इतने भी संख्या है 2 3 4 है सबका योग अपन कुल संख्या है कुल संख्या कितना है 1 2 3 है तो करते हैं इसको solve करेंगे तो 3 है 2 5 5 4 9 हो गया 9 भागा 3 हो जाएगा इसको हम कठाएंगा तो कितना आगया 3 तो average भात करें average पाइस की बात करें तो तीनों के पास race 3 रुपया average पैसा है और Average के मतलब यह भी होता है कि अगर Average हम बता दिये, कि तीनों के पास 3 रुपया Average है, इसके मतलब यह नहीं है, कि तीनों के पास 3-3 रुपया ही है, आप देख सकते हैं, इसके पास 2 रुपया है, इसके पास 3 है, इसके पास 4 रुपया है, Average बात करेंगे, तीनों को मिलाक तो तेन तीनों पर ही सा आता है जिए होता अब क्या करते हम ANYसीजे को इस फरमूले को द्यान से दे चुरिखनदेना एक को जो आते हैं तो दो प्रट दिया रहता यह यह पूछ दकए y necessary यह दोनों दिया रहा है कि यह पुछ देगा ऐसे पुछता है तो कुछ नहीं करना इधर से उधर करना होता है मैं जैसे पूछ यह sum of number कितना होगा यह वाला पुछा है तो क्या करेंगे हम यह इस तरफ चला जागा तो दुनों से एक सत मुल्टिप्लाई हो जागा जैसे एवरेज इंटू टोटल नंबर इन इसके बारे मैं पुछा है sum of number क्या होगा मतब कुल संख्याओं का योग बताइए क्या करेंगे एवरेज में टोटल नंबर को गुना कर देंगे जैसे यहाँ पर किये हैं क्या होई बात है सभी संख्याओं का योग पूछ रहा है और यहाँ कि अाया इक फेन पर जंख्याव में बताये का सब संख्या का योगा कर देंगे को सब स्क्स्राइब तो जैसा कि देखिए पहला जो कोशन्स है कि एवरेज आफ फॉस्ट टेन नेच्छुरल नंबर क्या होगा मतलब पर्थम दस परकृतिक संख्याओं का आउसत ग्याद करें पुछा है कोशन्स यह कोशन आभी सकता है तो परकृतिक संख्या क्या होता है जो एक से सुरू होता परकृतिक संख्या प्रथम दस बोल रहा है मतलब एक से लेका दस था तो इसको सिंपल हम निकाल लेंगे आउसत आउसत निकलना है ना तो लिए देंगे आउसत आउसत इसको लटू क्या आता है कुल संख्याओं का योग योग अपन कुल संख्याओं कहीं न होता है इसको क्या कर लेंगे तो जोड देंगे एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पांच प्लस छे प्लस साथ प्लस आठ प्लस नव और प्लस दस राष अर नॉमबर अप संख्याओं कितना हो जाएगा तो टोटल एक दो तीन चार पांच नतर दस हो जाएगा आथ इसको अगर श्लीव करेंगे तो अमारे पास आएका टोटल उपर वाले को जोड़ेंगे तो कितना होगा पच्च पन होगा और न नेचुरल नमबर पर्थम 10 परकिर्ति संख्याओं का एवरेज कितना हो गया 5.5 यह आपका एंसर हो गया इस तरह से एंसर निकालना होगा आपको एवरेज पूछ रहा था हम निकाल दिये इस तरह बहुत सारा जो नमबर है जैसे होल नमबर हो गया इत्यादी के बारे भी पूछता है लेकिन यह सिंपल साब को बता जेए इस टाइप का आता है तो आप नमबर याद रखेगा नमबर मतलब जो जो नमबर इससे नेचुरल इसके बारे हम बात करते हैं कि एक टेक्सी ड्राइवर यहाँ पर एक टेक्सी ड्राइवर प्रती दिन के हिसाब से डेली 30 रुपया, 65 रुपया, 70 रुपया, 62 रुपया, 63 रुपया और 68 रुपया कमाता है बतलो एक साथा में परती दिन इस तरह से कमाता है 50 रुपया और 67 रुपया यहाँ तो कह रहा है कोचन में कि एक सब्ता हमें एक सब्ता में प्रती दिन के हिसाब से औसद कितना कमाता है एवरेज इसका प्रती दिन का आये बताईए प्रती दिन का एवरेज आये कितना कमाता है इसके बारे में हम लोग को बताना है निकलना है तो आप लोग को पता होगा कि एक सब्ता हमें कितने दिन होते हैं, साथ दिन होते हैं, यह तर पता ही है, कि कुल संख्याओं का योग, यही था ना, तो कुल संख्याओं का योग क्या है, यही तो योग है, कुल संख्याओं का योग के लिए क्या करेंगे, जोड़ेंगे, साथ यह यह पाला होगा, साथ दूसरा कितना है, 65 है, 65, इसके बाद 70 है, इसके बाद कितना है, 22.50 है, 22.50, प्लस, कितना है, 63 है, प्लस, 63 है, प्लस, 68 है, यह कुल संख्या होगा है, योग होगा है, और निचे कितना होगा, कुल संख्या है, तो, कुल संख्या कौन लेंगे, या तो इसको काउंट कर लेजिए, एक, दो, तीन, चार करके, नहीं, तो एक सब्ताह का पुछ रहा है, तो एक सब्ताह में कितना दिन होता है, साथ दिन होता है, तो, ऑटोमेटिक हम यहाँ पे साथ लिग देंगे, तो, कुल संख्या कितना होगा, साथ, आईसे भी काउंट किया, साती है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, अब क्या करेंगे, इसको जोड़ेंगे, यह अलवा संख्या को हम जोड़ते हैं, तो जोड़ने पर कितना आएगा, आप लोग जोड़िये, कल्कुलेट करेंगे, इसको अगर क्रोस करेंगे, काटेंगे, कितना आजाएगा, एरे, 64.50, मतलब यह टेक्सी ड्राइबर, प्रती दिन औसाथ, 64.50, साड़े, 64 रुपया, प्रती दिन के हिसाब से, एवरेज, औसाथ कमा रहा है, यह इसका एंसर होगा, तो चलिए, एक नया टाइप क कोशन बता रहे हैं, नए-नए टाइप के कोशन हम बता रहे हैं, अला-ला टाइप के कोशन बना लिजेगा, तो इसी में से आएगा, बाहर नहीं आएगा, और इसमें आप इस वीडियो को वाच नहीं करना है, कॉलम और पॉपी लेकर बैठना है, जो मैं बोलना, उसको आउसत कितना है, साथ है, दस संख्या है, और इसका आउसत कितना है, साथ है, अगर पर्ते एक संख्या में 8 से गुना, 8 से गुना करने पर नया आउसत क्या होगा बताईए, क्या है, तो यहाँ पे चलिए श्टार्ट करते हैं, इसको beyondB Taylor कुछ नहीं करना है, सबसे पहले अब चीजों को समझ दिया है, आप जो तक समझें के नहीं समझ में नहीं आएगा, पहले फर्मूला लिख लिजे, कोई भी चीज आए, पहले उसका में प्लिक लिख लिख लिना चाहिए, सामने रहेगा, समझ में आएगा तो आउसत क्या होता है सुरू मैंने आपको बताया हूँ कि कुल संख्याओं का योग कुल संख्याओं का योग योग मतलब जोड यह होता है न अपन कुल संख्या तो यहां क्या कह दिया है करा कि 10 संख्या का आउसत साथ है वह वहुद्ट दिया है मेरा यहां पर भूल उस्थ दिया है 7 मंतलब ये ये 7 थमको यहां दिया हुआ है और आवस किसा जत्को मे वाध से अदी है और रूंचशर कुल संख्यां का योग यां बार सकते हैं तो यहां पर निकाल लेजिए दो कुल कुल संख्याओं का योग कितना हो जागा इसको निकालना है और यहाँ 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 का यादा multiply हो जागा हो जागा 10 इंटू 7 कितना हो गया 70 हो गया तो जो संख्याओं का योग है कितना हो गया 70 हो गया फर्मुला हम इससे पहले भी लिखे थे को निकालने के लिए क्या करेंगे एधर सीधर multiply करेंगे, let's obtain सतर हो गए है अब ये मेरा 3 काल लिए है औस सथ भी निकाल लिए अउसत दिया ही था पहले साथ संख्षः भी देया था ये नहीं देया था इसको हम निकाल लिए अब क्या बोल रहा है अब जो हम सूल्व करते है यहां DO यहां पर यह कर रहा है कि कि जो आप संख्षया पराप्ट करेंगे जो भी संख्या आपको प्राप्त हुआ है ये वला इसमें हम 8 से गुना करेंगे इसमें क्या करा कि 8 से गुना करेंगे तो नया आउसत क्या है बताईए तो सीरी सवाल है परत्यक संख्या में 8 से कह रहा है गुना करना तो 10 संख्या है 10 संखिय,, मानले जो कोई भी संखियँ 10 है, x मानले तभी 1 x2 x3 करके x 10 संखियँ इस में कह रहा है कि 10 से गुना कर देंगें परतेकक में तो डोस्त के बार हम, सारी 8 से गुना कर देते हैं तो से गुना हो जाएगा तो यहीं तो है जो अंदर जो संख्या यह वाला कौन है यह वाला है यह वाला है संख्या जो टोटल लाया हुआ है वहीं है अंदर इसी में डारेक्टिक कर देंगे गुना हम तो इंसर मिझे मिल जाएगा जेन कंषिए गूना कर देते हैं 8 से इसके बाद हम फिर विचार करेंगे, तो कितना हो इसको पड़ी हटा लीजेगा जी किया होजागा यह आँपो मारकर कितना हो जाएगा यह हो जाएगा पांसो साथ यह क्या हो गया पांसो साथ यह पांसो साथ क्या है जो यह है वही तो है पांसो साथ कुल संख्याओं का योग कितना है था सतर है था और इसी में आठ से गुना कर दिये तो फिर तो वही रहा यह क्या रहा कुल संख्याओं का यो संख्याओं का योग यह जो सतर था वहीं अभी यहाँ क्यों बदला बदलने का रिजन कहाँ कि इसमें हम आठ से गुना कर दिया इसलिए बदल गया है अब पुझा कि नया आउसत क्या होगा तो आउसत का फ्रूमुला लिखिए आउसत इसकल टू क्या होता है कुल संख्याओं का योग अपन कुल संख्या इन होता है कुल संख्याओं का योग तो हमको मालूम है उसत क्या करना इसको तो निकालना है औशेट हमको क्या करना है निकालना है और कुल संख्याओं का योग venir निकाल चुके हैं 560 है हुआ है तो लिख दеते हैं यहां पे 570 और संख्या कितना है दसी है दस ने ही आठ से गुना कर दिया गए था संख्या उतना ही है दस का तो यह रहा हमका मेरा नया औस पहले असल कितना था शाथ था और साथ था पहले लेकिन आठ से गूना करने बार नया उसल चपन आया आइधिंग आप लोग समझ गया होंगे फिस आप लोग इसे दो तीन बार बनाईगे का समझ में आएगा मैं क्या कहाना चाहरा था आप हम बढ़ा दिया है इस से कमी रहेगा यहां तक आ सकता है इस से ज्यादा नहीं गई उजिए रही लेल को दो है कि तो कहिन के दीन साल पहले अ बीची तीन लोग है यह की जिनका नाम है और तीन सल पहले की बात हो रही है तिन सल पहले इन लोगों का जो आउसत उम्र था 27 सल था तिन सल पहले क्या था इन लोगों का आउसत उम्र 27 सल था और पांच सल पहले बी और सी का आउसत उम्र 20 सल था यह तिन सल का दिया है यहाँ पे तिनों का ए बी सी का 27 सल और पांच सल पहले दि ये एक का अभी कितना उम्र है, उम्र के बारे में पता करें तो इसके बारे में बनाने से हम इसको बना देते हैं आप समझ लिजिए बन कैसे रहा है इसको एक दो बर बर प्रैक्टिस कीजिएगा आपको समझ में आएगा चीजों को राटना नहीं है, number of times practice कीजिए, आपको समझ में आएगा, सबसे पहले हम फरमुला लिग देते हैं, यहाँ पर, confusion किसी दिना रहा है, फरमुला क्या था, और सथ, और सथ क्या होता है, आपको पता है, और सथ होता है, संख्याओं का पूल योग, संख्याओं का कूल योग, अपन कूल संख्या ही न होता है, इसको इधर से उधर घुमा सकते हैं, तो यहाँ पर हम आते हैं, इस question पर आते हैं, अब question में बोल रहा है, जो दिया है कि तीन साल पहले उम्र 27 साल था, तो हम निकाल लेते हैं फर इनलों का सम, तीन साल पहले इनलों का टोटल उम्र कितना होगा, जोड़ेंगे, तो उम्र का कुल योग, कुल योग, योग नहीं, योग होता है, तो उम्र का कुल योग तीन साल पहले, तो यहीं योग है, यह वाला, संख्याओं का कुल योग, तीन साल पहले योग निकालेंगे, तो ही नहीं, कुल संख्याओं का कुल योग, तो क्या करेंगे, यह वाला, यह लोग को मल्टिपलाई करदें, क्योंकि यहाँ पे, देखिए, एवरेज दिया है ना, 27 साल, यह तो 27 दिया हुआ है, और कुल संख्या कितना है, एक, दो, त यह तो फाला कंसेप्ट हो गया, अब, अभी इन लोग का उम्र कितना है, उम्र का योग कितना है, अभी तीनों का उम्र का योग कितना है, तो वर्तमान में लिखिए, यहाँ पे, बनाएंगे, वर्तमान, उम्र का योग, कितना होगा, उसके लिए, क्या करेंगे, यह एक आ और तीन लोग है और तीन साल पहले के उम्र यह कासी है तीन लोग है तो तीन इंटू तीन कर देंगे नौ साल इधर हो गया तो जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 90 हो रहा है तो यह 90 यह हो जाएगा 90 साल अभी परजेंट में बरतमान में इन लोग का उम्र का योग कितना है कुल्यों के इतने हैं 90 साल ठीक यहां पे एक क्लू और दिया हुआ है जो नेक्स्ट कोषिन पहला पाट हो गया है पहला पाट था, आप लोगे सामने यह हो गए नेक्स्ट पारट मिझेते हैं फांच साल पहले की बात कर रहा है b और c की बात कर रहा है तो इन लोग अभी सेम उसी तरह निकालेंगे, उसके जो नियम था उसी तरह हम निकालते हैं इसका भी, बी और सी का भी, तो लिखेंगे, पांच सल पहले, पांच सल पहले, बी और सी का, सी के उम्र का कुल योग, क्या होगा, तो कुल योग ही तो है, संख्याओं का कुल योग, तो कितना दिया है, इस कंडिशन में कितना दिया है, बेखें बी और बीच शाल था उम्र कितना जिए इस बार? 20 साल दिए ऐसाथ एवरेज 20 साल दिए है और संक्खे इस बार कितना है? 2 ही है पिष्य बार 3 था इस बार कितना है? 2 है यह दूनों को मल्टिपलाई कर देंगे तो ता जाएगा ना इसको निकालना है तो इसको इधर भेज देंगे तो आजाएगा क्या करेंगे 20 इंटु 2 मतलब 20कुना 2 इसकल तु 40 यह 40 जो है उम्र है और कब का उम्र है यह 5 साल पहले का उम्र है 5 साल पहले यह दोनों का उम्र का जो यूग था जोड़ था वह 40 साल का था ठीक अभी अभी कहीं लोग का उम्र निकाल लेते हैं इस तो बर्तमान उम्र का योग कितना हो जाएगा यहां पर निकालते हैं बर्तमान उम्र का योग यहां पर निकाल लेते हैं यह कितना हो जागा पहले से कितना था चालिस अब पांच साल की बात हो रहे हैं ना पांच साल की बात का कितना उम्र था चालिस अब भी कितना है तो पांच साल पीछे चालिस था तो पांच साल फिर आइड होगा ना तो पांच साल आइड होगा आप कितने लोग हैं दो लोग हैं तो दूसरा गुना कर देंगे कितना हो जागा यह पचास साल हो गया पचास यह यह हो गया B और C का बरतमान उम्र पचास साल हो गया और यहां पर जो A, B, C तीनों का उम्र की ना था 90 साथ इतना दख लिए आप next दखिए दखिए तो यहां पर हम निकालेंगे A का बरतमान उम्र पूछ रहा है A का क्या पूछ रहा है बरतमान उम्र पूछ रहा है A का बरतमान उम्र ग्याद करें तो अभी हम निकालेंगे हैं A B C का बरतमान उम्र कई योग दूग कितना था भाई 90 था याद है आपको और B और C B और C का बरतमान उम्र कितना था बरतमान उम्र का योग इनका था कितना याद किजिए 50 था यहाँ पर तीनों का उम्र 90 दिया है बरतमान और B और C का 50 दिया है तो A का निकाल लेंगे तो A के उम्र निकालने के लिए क्या करेंगे A का वर्तमान उम्र निकालेंगे तो यह तीनों कितना है? 90 है 90 में से 2 का हम घटा देते हैं B या उसी को घटा देते हैं तो A का बचे का ना निकाल देंगे A का कितना है का? 40 ही या अभी जो A का उमर है यह तीनों में जो A है इसा कितना उमर है? 40 साल का है यह अभी 40 साल का है तो यह थोड़ा सा अलग हटके था average का questions था लेकिन थोड़ा सा अलग हटके था तो देखिए यहां 5 नमर questions बता रहे हैं कि इसमें एक नया टाइप का questions है कि छात्र राहूल एक छात्र है राहूल नाम का ओ गनीत के मैत के पांच टेस्ट में 75 नमर लाता है इसमें बहुत की फिजिक्स के चार टेस्ट में 80 नमर लाता है और रसायन के तीन टेस्ट में 90 नमर लाता है तो question पूछ रहा है आपसे कि राहूल सभी विशवय में और सब कितना नमर लाता है में 3 में और कितने लाता लाता है इसके बारहें पूछ रहा है थ्यों एक लग टाइप का को चुल कि इसलिए है कि चलिए हम इसको बनाते हैं कि इसमें 5 plus तो को दिल करना होगा तो यह छी होता है जो मताये जिसको हम बनाते है और देख लिए जैसे गिज्वर के इस तरह से ओस कोशन सी देख करना होगा तो यह मेरे औस जो होता है कि अवसत का फर्मूला जानते होंगे तो यहां पर वेटेज वाला अवसत निकालते हैं वेटेज डबलू से होता है वेटेज तो कितना होता है कुल संख्याओं का योग होता है ना कि कितना का 55 हो गया प्लस 80 हो गया अप roofs कितना नभय हो गया है अपन कितना संखया टोटा इस में सवाओं से है इसमें चार इसमें तीन नम्हां होरा गया है नम्हार प्लास पलकितना प्लस चार इसमें लोकिनि व सीयं इसलिए इसे यही इसमें पॉर देेश्ट ने श सब्सक्राड इस Holmes आया है ॐ ॐ ॐ ॐ तीन दिया है यह वेटेज हो गया टोटल टेस्ट कितना हो गया पांच चार तीन तो यहां पे निकाल लेंगे गूणा करेंगा जोड़ करेंगे तो कितना जाएगा 965 अपन यह 12 और इसका एंसर कितना हैगा असी पॉइंट चार एप्रॉक्स होगा यह इसका इंसर आ गया इस तरह से जो वेटेज वाला होगा इस तरह से उसको किजिएगा आप लोग अडला टाइप इस तरह के जो एवरेज आएंगे आप इसको स्वेटेगा इतना ही रहने देते हैं नेक्स जो चाप्टर आएगा जो चाप्टर आपको मैं बताया था जो यह था रेसियो बताएंगे नेस्ट वीडियो में अभी लगता है आपको की और कोशन बताना चाहिए मुझे आप कमेंट केजिएगा कोशन आपको बता देंगे पर इतना समझ लिजिए मैं चाहता हूं कि बीच तक सिलेबस खतम कर दें इतना कर लिजिएगा तो हो जाएगा वीडियो कैसे लगा कमेंट करके बताएगा जरूर बताएगा अपने दोस्तो है एरेशियन प्रपोर्सन में थेंक्यू सो मच